नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने officeguru चैनल में। दोस्तों आज हम एक्सेल में सीखने वाले हैं कि अगर मान लीजिए दोस्तों हमारे पास ये मल्टीपल शीट्स ओपन है, यहाँ पे duplicate, data entry from, form, stop duplication, duplicate, arrange, freeze pane, grid, ये जो शीट है हमें इस शीट को भी यहाँ पे देखना है दोस्तों। मल्टीपल शीट को हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं। वो कैसे करना है मैं आपको वो बताऊंगा दोस्तों। इसे हम अरेंज ऑल में ही जाके कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे देखिए व्यू टैब में ही ये अरेंज ऑल, ये इसका बहुत सारा यूज है दोस्तों। अगर आप चाहे तो इसी वर्कबुक के अंदर आप काम करते करते आपको साइड में यही वर्कबुक ओपन होगी। आप चाहे तो इसके मल्टीपल शीट को भी चेक कर सकते हैं, डेटा कॉपी पेस्ट यहाँ पे भी कर सकते हैं दोस्तों। तो इसे कैसे करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। मेरे पास एक सिंपल सा डेटा है दोस्तों, जहाँ पे मैंने कुछ नाम, सैलरी या सेल्स मुझे अपडेट करने हैं, ठीक है दोस्तों। और मुझे ये जो डिटेल्स है दोस्तों ये मिलने वाली इसी वर्कबुक के अंदर एक अलग वाले शीट के अंदर, ठीक है दोस्तों। तो इसे मुझे कैसे देखना है दोस्तों, तो हम यूज़ करेंगे व्यू टैब में जो अरेंज ऑप्शन है उसे यूज़ करेंगे। मैंने पहले वाले वीडियो में मैंने बताया कि अरेंज ऑल में आप मल्टीपल वर्कबुक को एक साथ चेक कर सकते हैं, एक साथ अपडेट कर सकते हैं। लेकिन इस बार मुझे वर्कबुक नहीं चाहिए, जो ऑलरेडी हमारी जो वर्कबुक है ये यहाँ पे लिखा है विकास अंडरस्कोर ऑक्ट, इसी वर्कबुक के अंदर के शीट को हमें चेक करना है। तो यहाँ पे हम वो वर्कबुक ओपन करेंगे और यही शीट को हम यहाँ पे चेक करेंगे, <clears throat> ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने आपके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। अगर मान लीजिए दोस्तों कि ये जो छोटा सा डेटा है इसके सामने की जो मुझे रिक्वायर फील्ड है, रिक्वायर कॉलम है, ये अगर है यहाँ पे किसी दूसरे कॉलम में, ठीक है दोस्तों, मुझे ये, ये भी शीट अपडेट करनी है, ये भी शीट अपडेट करनी है और ये वाली शीट भी, करंट शीट भी अपडेट करनी है। तो हम कैसे करेंगे दोस्तों, सिंपल सा यूज़ करेंगे व्यू टैब के अंदर का अरेंज ऑल फंक्शन या अरेंज ऑल ऑप्शन, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों मैं क्या करने वाला पहली चीज़, तो आपको सिंपल सा यहाँ पे व्यू टैब पे क्लिक करना है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या है option, new window, open a second window for your document so you can work in a different place at the same time. मतलब दोस्तों ये जो वर्कबुक है ना विकास अंडरस्कोर ओ सी टी, इसी यही वर्कबुक आपको यहाँ पे और एक बार यहाँ पे ओपन करके मिलेंगी सेकेंड टाइम। देखिए दोस्तों हम पहले क्या करेंगे, क्लिक करेंगे न्यू विंडोज़ को। देखिए जैसे मैं क्लिक करूँगा तो आपको दिखाई दे रही है दोस्तों यहाँ पे और एक विंडो ओपन हो गई। यहाँ पे पहले, पहला था Vikas underscore O C T one, यहाँ पे देखिए Vikas underscore O C T two, मतलब दो फाइल्स यहाँ पे ओपन हुई है। ठीक है दोस्तों, चलिए कोई बात नहीं दोस्तों, हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम जाएँगे पहले वाले ये वाले फाइल के ऊपर। ठीक है, ये पहले वाली फाइल है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों ये न्यू विंडो ने क्या किया, यही फाइल की डुप्लीकेट और एक फाइल बना दी। ठीक है, अभी आपको सिंपली जाना है अरेंज में, और ये देखिए टाइल में क्लिक है दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन मार्क टिक है, बस इसे ओके कर दीजिए। और यहाँ पे देखिए दोस्तों यही फाइल आपको यहाँ पे भी शो हो रही है। तो आप यहाँ पे मल्टीपल क्या कर सकते हो दोस्तों, शीट ओपन कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं। ओके, अब यहाँ पे भी अपडेट कर सकते हैं, अब यहाँ पे भी अपडेट कर सकते हैं। आप चाहे तो ऐसे मल्टीपल वर्कबुक ओपन कर सकते हैं दोस्तों। यही वर्कबुक आपको यहाँ पे दो तीन बार ओपन कर सकते हैं एक ही वर्कबुक को, और अलग-अलग शीट पे काम कर सकते हैं। देखिए डुप्लीकेट पे आप यहाँ पे भी लिख सकते हैं। देखिए दोस्तों बराबर है, और चाहे तो आप यहाँ पे भी डाल सकते हैं, मल्टीपल चेंजेस कर सकते हैं आप दोस्तों। सेल्स, सेल्स का अगर आपको डेटा नहीं मिल रहा आप यहाँ पे जाइए, देखिए यहाँ पे कहीं ना कहीं देखिए दोस्तों यहाँ से डेटा आपको उठाना है, आपको यहाँ से डेटा लेना है, यहाँ से डेटा, आप कहीं से भी डेटा, देखिए दोस्तों ये शीट का डेटा यहाँ पे भी शो हो रहा है। तो इसका यूज यही है दोस्तों आकि आप at a time multiple sheet के ऊपर काम कर सकते हैं दोस्तों। आपको बार-बार control page up page down करने की जरूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। और फटाफट अगर यहाँ पे क्लिक, यहाँ पे क्लिक है, आप देखिए पेज अप पेज डाउन यहाँ पे भी होगा दोस्तों, लेकिन पेज अप पेज डाउन करके वहाँ से कॉपी पेस्ट करेंगे, पेज अप पेज डाउन करके। तो एक काम कीजिए दोस्तों, अगर चाहे तो आप इस देखिए इस डेटा को सिलेक्ट ओपन कर दीजिए, और अगर आपको यहाँ पे अपडेट करना है तो यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे आप अपडेट कर सकते हैं, यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं, सेल्स या सेल्स लिख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ से वीलुकअप फंक्शन भी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। देखिए ये डेटा ऐसे भी सिलेक्ट होगा दोस्तों, कितना ज़बरदस्त फंक्शन है दोस्तों। देखिए आप मल्टीपल शीट के ऊपर एट ए टाइम वीलुकअप भी अप्लाई कर सकते हैं, और, और आपके सामने ये शीट भी रहेगा दोस्तों, आपको समझ में आएगा कि मुझे कहाँ से कहाँ तक वीलुकअप लगाना है। मल्टीपल वर्कबुक को आपके स्क्रीन के ऊपर ओपन करके उसको भी आप वीलुकअप लगा सकते हैं या कोई भी फंक्शन अप्लाई कर सकते हैं।
चलिए, अगर आपको इसे बंद करना है तो क्या करना है दोस्तों, इसको बस हो गया दोस्तों। अगर आपने यहाँ पे चेक किया, अगर चाहते हैं आपकी ये वर्कबुक बंद हो जाए, आप सिंपली इसे क्या कर दीजिए दोस्तों, क्लोज कर दीजिए। देखिए क्लोज करने के बाद आपको जो आपका शीट है वो आपको दिखाई देगा। आपने अगर राजेश लिखा है तो राजेश का नाम भी, मतलब एट ए टाइम आप एक ही वर्कबुक के अंदर के शीट को भी आप यहाँ पे ओपन कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं और उसमें अपडेट भी कर सकते हैं, उसमें आप फंक्शंस भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था एक ज़बरदस्त फंक्शन दोस्तों अरेंज ऑल, जिसमें आपने सीखा मल्टीपल शीट को हम स्प्लिट में यहाँ पे एक ही वर्कबुक में ओपन कर सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये मेरा सेशन, ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक और कमेंट करना मत भूलिए दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद।